Hey guys, welcome to my YouTube channel Study With Devbhoomi. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे उत्तराखंड मॉक टेस्ट का पार्ट 125। इस वीडियो में आपको Uttarakhand gk के 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट mcqs देखने को मिलेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम उत्तराखंड पुलिस, lekhpal patwari, फॉरेस्ट गार्ड, बंदी रक्षक पुलिस, कनिष्ठ सहायक, उसके अलावा जो भी एग्जाम होने हैं उन सभी में ये क्वेश्चन आपकी काफ़ी मदद करेंगे। गाइज, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, राज्य में धोरा बांध कब बनाया गया? तो देखिए, पहले हम लोग धोरा बांध की बात कर रहे हैं तो देखिए किच्छा नदी पर है, ठीक है, ये किच्छा नदी पर है और किच्छा में ही स्थित है गाइस ये, ठीक है। तो अब, अब आपको ध्यान आ जाएगा। तो धोरा बांध जो है गाइस ये कब बनाया गया था? 1960 को। कब बनाया गया था? 1960 में बनाया गया था किच्छा नदी पर, और किच्छा उधम सिंह नगर में जो है ये स्थित है। अगला क्वेश्चन है, उत्तरायणी मेले का जिक्र सैरे, सैरमन ओकले ने अपनी पुस्तक होली हिमालय में कब किया? तो देखिए इनकी सैरमन ओकले की पुस्तक है होली हिमालय, ठीक है, इन्होंने उत्तरायणी मेले का जिक्र जो है इसमें किया है। तो कब किया है? तो आप याद रखेंगे 1905 में। कब किया था गाइज? 1905 में। बात करें देखिए उत्तरायणी मेले की, तो उत्तरायणी मेला जो लगता है गाइस ये कहाँ पर लगता है? बागेश्वर में। कहाँ पर आयोजित होता है गाइस ये? तो बागेश्वर में आयोजित होता है और सरयू नदी पर, ठीक है, सरयू नदी के तट पर जो है ये आयोजित होता है। और देखिए ये मेला जो है कुमाऊं क्षेत्र का सबसे बड़ा मेला है, ठीक है, ये कुमाऊं क्षेत्र का सबसे बड़ा मेला है। उत्तरायणी मेला जो है गाइस, इसमें नृत्य की बात करें कि इसमें कौन सा नृत्य होता है, तो इसमें होता है चांचरी नृत्य। कौन सा नृत्य होता है गाइस इसमें? चांचरी नृत्य इसमें होता है। देखिए पहले उत्तरायणी मेले को 9 लाख की, याद रखेंगे 9 लाख की उत्तरायणी कहते थे, ठीक है। पहले उत्तरायणी मेले को किस नाम से जानते थे? 9 लाख की उत्तरायणी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हो जाएगा, हथछीना जलाशय कहाँ स्थित है? देखिए हथछीना जलाशय जो स्थित है गाइस ये स्थित है बागेश्वर में। कहाँ पर स्थित है? बागेश्वर में। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, पंडित नैन सिंह रावत ने नेपाल सीमा से लहासा तक सर्वेक्षण कब किया? तो देखिए पंडित नैन सिंह रावत ने जो है नेपाल सीमा से लहासा तक जो सर्वेक्षण किया था गाइस, कब किया था? 1866 में। कब किया था? 1866 में। तो गाइस ठीक है, पंडित नैन सिंह रावत ने जो है नेपाल सीमा से लाहा तक सर्वेक्षण जो किया था 1866 में किया था। ये राज्य के देखिए पहले सर्वेयर थे, याद रखेंगे पंडित नैन सिंह रावत जो है ये राज्य के पहले सर्वेयर थे गाइस, ठीक है। इन्हें मौलिक पंडित भी कहा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन आ जाए कि मौलिक, मौलिक पंडित किसको कहते हैं, तो पंडित नैन सिंह रावत जी को कहा जाता है। ब्रिटिश सरकार ने देखिए, जो ब्रिटिश सरकार थी, ब्रिटिश सरकार ने इन्हें क्या दिया था? कंपेनियन, याद रखेंगे इसको पूछ सकता है, कंपेनियन ऑफ इंडियन एम्पायर, ठीक है। ये उपाधि जो है ब्रिटिश सरकार ने किसको दी थी? नैन सिंह रावत को। 2004 में, ठीक है, 2004 में जो है पंडित नैन सिंह रावत के नाम पर जो है एक डाक टिकट भी जारी किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन हो जाएगा, दैवोरा देव यात्रा का संबंध किस जनपद से है? ठीक है, तो दैवोरा देव यात्रा का जो संबंध है इसके जनपद से है पिथौरागढ़ से। किससे है? पिथौरागढ़ से। अगला है कुशिया कटोली तहसील का संबंध है। तो कुशिया कटोली तहसील का संबंध जो है गाइस किस जनपद से है? तो आप याद रखेंगे नैनीताल की है, ठीक है। ये तहसील कहाँ की है गाइस ये? तो ये तहसील है नैनीताल की। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कुमाऊं भावर खेतिहार न्यास निधि का गठन कब हुआ? तो देखिए कुमाऊं भावर खेतिहार न्यास निधि का जो गठन हुआ था गाइस ये हुआ था 1906 में। कब हुआ था गाइस? 1906 में। और कहाँ पर किया गया था इसका गठन? नैनीताल में। कहाँ पर किया गया था गाइस इसका गठन? नैनीताल में। चलिए शुद्ध साहित्य समिति अल्मोड़ा की स्थापना कब हुई? तो देखिए शुद्ध साहित्य समिति जो है वो कहाँ पर स्थित है? अल्मोड़ा में। तो इसकी स्थापना जो है वो कब की गई थी गाइस? तो आप याद रखेंगे 1913 में। कब की गई थी? 1913 में। अब बात करें देखिए इसके संस्थापक कौन है? तो इसके संस्थापक थे परिवारजक, ठीक है। कौन थे इसके संस्थापक? परिवारजक सत्यदेव, ठीक है। तो इसके संस्थापक थे परिवारजक सत्यदेव। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारतीय सिंचाई अनुसंधान संस्थान की स्थापना कब हुई? तो भारतीय सिंचाई अनुसंधान संस्थान की जो स्थापना हुई थी गाइस 1928 में हुई थी। और ये संस्थान जो स्थित है गाइस ये स्थित है रुड़की में। कहाँ पर स्थित है? रुड़की हरिद्वार में जो है ये स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन है, पनार व मनान घाटी कहाँ स्थित है? तो देखिए पनार व मनान घाटी जो स्थित है गाइस ये स्थित है अल्मोड़ा में। कहाँ पर स्थित है ये? अल्मोड़ा में स्थित है। अल्मोड़ा में देखिए कारोमंडल घाटी याद रखेंगे, ठीक है, कारोमंडल घाटी अल्मोड़ा में, सोमेश्वर घाटी ये भी अल्मोड़ा में गाइस। इसके अलावा और भी घाटियाँ, ठीक है, वो भी आपको याद होनी चाहिए। अगला है उत्तराखंड के प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रही जगमोहन सिंह नेगी का संबंध किस जनपद से है? तो इनका जो संबंध है गाइस कहाँ से है? पौड़ी जनपद से, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, बुंखाल मेला किस जनपद में होता है? तो बुंखाल मेला जो है देखिए ये जो होता है पौड़ी में आयोजित होता है। कहाँ पर आयोजित होता है? पौड़ी में जो है ये आयोजित होता है। उसके अलावा पौड़ी के देखिए प्रसिद्ध मेले हैं, बैकुंठ मेला है, ठीक है, बैकुंठ चतुर्दशी मेला ये भी पौड़ी में लगता है। बिनसर मेला, ठीक है, बिनसर मेला लगता है। मनसार मेला ये भी पौड़ी में लगता है गाइस। चलिए अगला क्वेश्चन है, नाला का बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है? तो नाला का बौद्ध स्तूप जो स्थित है गाइस ये स्थित है रुद्रप्रयाग में। कहाँ पर स्थित है? रुद्रप्रयाग में। अगला है, टिहरी में प्रथम कृषि बैंक की स्थापना कब हुई? तो टिहरी में प्रथम कृषि बैंक की जो स्थापना हुई थी गाइस कब हुई थी? 1920 में। और किसके समय में हुई थी? नरेंद्र शाह के समय में। किसके समय में हुई थी? नरेंद्र शाह के समय में। चलिए अगला क्वेश्चन है, selected land revenue decision of, ठीक है, डिसीजन ऑफ कुमाऊं पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं तारादत्त गैरोला। कौन है? तारादत्त गैरोला। अगला है, हिमालयन नक्षत्र वैधशाला कहाँ स्थित है?
तो देखिए हिमालय नक्षत्र वेधशाला जो स्थित है ये स्थित है देवप्रयाग में। कहाँ पर स्थित है? देवप्रयाग टिहरी में जो है ये स्थित है। इसकी स्थापना 1946 में हुई थी और किसके द्वारा की गई थी? चक्रधर जोशी जी के द्वारा, ठीक है, चक्रधर जोशी जी के द्वारा की गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, पटवारी प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? तो पटवारी प्रशिक्षण संस्थान जो स्थित है गाइस ये स्थित है अल्मोड़ा में। कहाँ पर स्थित है ये? अल्मोड़ा में। अगला है, राजकीय पादप एवं जैविक अनुसंधान ब्यूरो कहाँ स्थित है? तो राजकीय पादप एवं जैविक अनुसंधान ब्यूरो जो स्थित है गाइस ये स्थित है भवाली में, ठीक है, भवाली नैनीताल में। अगला क्वेश्चन है, महामारी रोग अधिनियम अठारह सत्तानवे के नियमों में बदलाव करने वाला उत्तराखंड देश का कौन सा राज्य है? तो ये बना है गाइस उत्तराखंड तीसरा राज्य, ठीक है, कौन सा बना है? तीसरा। तो ये पॉइंट जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है ये क्वेश्चन, ठीक है, एग्जाम की दृष्टि से। चलिए अगला क्वेश्चन हो जाएगा, जय विजय किस बोली का प्रथम नाटक है? तो देखिए जय विजय ये किस बोली का जो है प्रथम नाटक है? तो आप याद रखेंगे गढ़वाली का। किसका है? गढ़वाली का। चलिए अगला है, हिमालयन संगीत शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो हिमालयन संगीत शोध संस्थान जो स्थित है ये स्थित है हल्द्वानी में। कहाँ पर स्थित है ये? हल्द्वानी में। अगला है, हिमालय का नेकलेस किसे कहते हैं? तो हिमालय का नेकलेस जो कहते हैं ये कहते हैं अल्मोड़ा को। किसको कहते हैं? अल्मोड़ा को। अगला क्वेश्चन है, गाय को राष्ट्रमाता घोषित करने वाला उत्तराखंड देश का कौन सा राज्य है? तो ये बना है पहला, ठीक है, गाय को राष्ट्रमाता माता घोषित करने वाला उत्तराखंड जो देश का पहला राज्य बना है। अगला क्वेश्चन है, टिहरी गढ़वाल का बादशाही मेला किसकी स्मृति में लगता है? तो ये मेला जो लगता है सुलेमान शिकोह की स्मृति में लगता है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, लाल कुर्ती बाजार कहाँ लगता है? तो देखिए लाल कुर्ती बाजार जो लगता है गाइस ये कहाँ पर लगता है? रानीखेत में। कहाँ पर लगता है? रानीखेत में। अगला है, किस जनजाति में रसोई में किसी दूसरे व्यक्ति को प्रवेश ना देने की परंपरा है? तो ये है राजी जनजाति में। अगला क्वेश्चन है, उत्तरांचल संयुक्त समिति का गठन कब हुआ? तो उत्तरांचल संयुक्त समिति का जो गठन हुआ था ये हुआ था उन्नीस सौ नवासी में, ठीक है, 1989 में। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, संदेश समाचार पत्र का प्रकाशन कहाँ से होता है? तो संदेश समाचार पत्र का जो प्रकाशन होता है गाइस ये होता है कोटद्वार से। और कब से हो रहा है इसका प्रकाशन? 1938 से। अगला क्वेश्चन है, कैप्टन हडलस्टन ने पौड़ी में चाय के बागानों की स्थापना कब की? तो इन्होंने शुरुआत की थी 1843 में। अगला क्वेश्चन है और आज का अंतिम क्वेश्चन, राज्य में वन प्रबंधन का पहला कदम ट्रेल ने कब उठाया? तो राज्य में वन प्रबंधन का पहला कदम ट्रेल ने जो उठाया था गाइस कब उठाया था? 1823 में। तो गाइस ये थे आज के Uttarakhand gk के 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले एग्जाम उत्तराखंड पुलिस, लेखपाल पटवारी, बंदी रक्षक पुलिस, फॉरेस्ट गार्ड, कनिष्ठ सहायक, उसके अलावा जो भी एग्जाम होने हैं उन सभी में क्वेश्चन आपकी काफ़ी मदद करेंगे। गाइस अगर आपको वीडियो 1% भी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.